टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से ठीक पहले टीम इंडिया के कोच Rahul Dravid की होने वाली है छुट्टी। मिल गया टीम इंडिया को नया कोच। इस दिग्गज खिलाड़ी के कोच बनते ही भारत का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतना तय। महेंद्र सिंह धोनी को भी दे चुके हैं क्रिकेट की कोचिंग। दोस्तों, टीम इंडिया की कोचिंग स्टाफ में बहुत जल्द बदलाव देखने को मिलने वाला है। फ़िलहाल टीम के हेड कोच Rahul Dravid हैं और उनका कार्यकाल समाप्त हो चुका है। ऐसे में BCCI ने नया हेड कोच चुनने के लिए आवेदन मांगा है। आवेदन की अंतिम तारीख 27 मई है। बताया जा रहा है कि न्यूजीलैंड के दिग्गज खिलाड़ी स्टीफन फ्लेमिंग को भारत का नया कोच बनना लगभग तय माना जा रहा है और फ्लेमिंग तीनों फॉर्मेट, टेस्ट, वनडे और टी के कोच बन सकते हैं। आपको बता दें 2009 से Stephen Fleming Chennai Super Kings के हेड कोच हैं और इनके कोचिंग के अंदर में ही महेंद्र सिंह धोनी वाली चेन्नई सुपर किंग्स ने पाँच बार आईपीएल की ट्रॉफी जीती है। अगर स्टीफन फ्लेमिंग भारतीय टीम के कोच बनते हैं तो अगले कुछ सालों में भारतीय क्रिकेट की दशा बदल जाएगी। स्टीफन फ्लेमिंग आईपीएल के इतिहास के सबसे सफल कोच हैं। CSK के कोच के रूप में सफलता प्रतिशत के कारण भी उन्हें टीम इंडिया के नए कोच के तौर पर देखा जा रहा है। आपको बता दें, जो भी टीम इंडिया का नया कोच होगा, उसका कार्यकाल 1 जुलाई से शुरू होकर 31 दिसंबर 2027 तक चलेगा। इसका मतलब नया कोच 2027 के वनडे वर्ल्ड कप तक भारतीय टीम की ज़िम्मेदारी संभालेगा। हेड कोच के अलावा 16 लोगों को सपोर्टिंग स्टाफ में रखा जाएगा। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो मौजूदा टीम इंडिया के कोच Rahul Dravid ने मार्च में आईपीएल 2024 शुरू होने से पहले ही BCCI से मांग रखी थी कि वो अपने परिवार के साथ ज़्यादा समय बिताना चाहते हैं। Rahul Dravid नवंबर 2021 में टीम इंडिया के कोच बने थे और उनका कार्यकाल वर्ल्ड कप 2023 के बाद ही खत्म हो चुका है। BCCI ने नया हेड कोच चुने जाने तक उनका कार्यकाल बढ़ा दिया था। वहीं अब स्टीफन फ्लेमिंग का टीम इंडिया का नया कोच बनना लगभग तय माना जा रहा है।